नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से बीएससी फ़र्स्ट ईयर की केमिस्ट्री classes में। देखो, पिछली classes में मैंने आपको सिर्फ बॉन्डिंग से परिचय करवाया था, आपका इंट्रोडक्शन बॉन्डिंग से करवाया था कि बॉन्डिंग क्या होती है। ठीक है, मैंने आपको अलग-अलग बॉन्ड्स के बारे में बताया था कि कौन-कौन से बॉन्ड होते हैं, कौन-कौन से वीक बॉन्ड होते हैं, कौन-कौन से स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं। आज की क्लास में हम जो बात करने वाले हैं वो हम बात करेंगे कोवैलेंट बॉन्ड की। किसकी? कोवैलेंट बॉन्ड की, यानी कि सहसंयोजक बंध की बात हमारे पास चलने वाली है। ठीक है, यानी कि सहसंयोजक बंध क्या होता है। ठीक है, तो इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहली बात, ये जो बंध है वो कैसा होता है? ये प्रबल बंध होता है। ठीक है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, मैंने आपको बताया था, यानी कि ये आसानी से नहीं टूटता है। ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, आसानी से नहीं टूटता है। ठीक है, मैंने आपको कई स्ट्रॉन्ग बॉन्ड के बारे में बताए थे, जैसे मैंने बताया था सहसंयोजक बंध, आयनिक बंध, है ना, कोवलेंट बॉन्ड, मेटालिक बॉन्ड, है ना, इस तरीके से मैंने आपको बताए थे। अब देखो, आज हमको पढ़ना है सहसंयोजक बंध के बारे में पढ़ना है, उसकी कुछ थ्योरियों के बारे में पढ़ना है। ठीक है, सहसंयोजक बंध में कौन-कौन सी थ्योरी आती है, जैसे वीबीटी आती है, वेस्पर थ्योरी आती है, तो ये अलग-अलग थ्योरियों के बारे में हमको यहाँ पे पढ़ना है। ठीक है बच्चा, अब देखो यहाँ पे सहसंयोजक बंध की डेफिनेशन देखते हैं सबसे पहले। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूं कि वह प्रबल बंध, वह प्रबल बंध जो इलेक्ट्रॉन के साझा करने से बनता है, वह प्रबल बंध जो इलेक्ट्रॉन के साझा करने से बनता है। ठीक है, वह प्रबल बंध जो इलेक्ट्रॉनों के साझा करने से बनता है, क्या कहलाता है बच्चों? कोवलेंट बॉन्ड कहलाता है, सहसंयोजक बंध कहलाता है। ठीक है, मान लीजिए कि दो परमाणु हैं, मान लीजिए दो परमाणु हैं, दो एटम्स हैं, इन्होंने क्या किया, अपने इलेक्ट्रॉनों को साझा किया, इसने अपना इलेक्ट्रॉन साझा किया, इसने अपना इलेक्ट्रॉन साझा किया और क्या बना लिया, बॉन्ड बना लिया। ठीक है, बॉन्ड बना लिया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सहसंयोजक बंध बोलते हैं, कोवलेंट बॉन्ड बोलते हैं। ठीक है, अच्छा ये तो आपको पता ही होगा कि बॉन्ड क्यों बनते हैं। देखो, बॉन्ड बनने के पीछे कारण यह है कि अ, कई परमाणु जो होते हैं वो अस्थायी होते हैं, कई परमाणु क्या होते हैं, अस्थायी होते हैं, तो वो स्थायी रहने के लिए, स्थायी रहने के लिए, स्टेबल रहने के लिए क्या बनाते हैं, बॉन्ड बनाते हैं, बॉन्डिंग बनाते हैं। ठीक है, स्थायी रहने के लिए बॉन्डिंग बनाते हैं।
और इलेक्ट्रॉनों के साझा करने से जो बॉन्ड बनता है उसे हम क्या कहते हैं? कोवैलेंट बॉन्ड कहते हैं, सह संयोजक बंध कहते हैं। ठीक है, अब देखो हमारे पास दो परमाणु हैं, दोनों परमाणु, ठीक है, दोनों परमाणु जितने इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं, जितने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करते हैं, साझा करते हैं, उतने ही बंधों का निर्माण होता है। क्या होता है? उतने ही बॉन्ड्स हमारे पास बनते हैं। ठीक है, ये बात तो आपको पहले से ही क्लियर होगी यहाँ पे। जैसे आप ये मानिए कि अगर दो परमाणु हैं, उन्होंने एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा किया तो वहां क्या होगा? Single bond. अगर इन्होंने दो दो इलेक्ट्रॉनों का साझा किया वहां होगा डबल बॉन्ड। अगर इन्होंने तीन तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा किया तो वहां होगा ट्रिपल बॉन्ड। जितने इलेक्ट्रॉनों का साझा होगा उतने ही यहाँ पे बंध बनेंगे। ठीक है, तो कोवलेंट बॉन्ड, covalent bond में क्या होता है? दो परमाणु हैं, आपस में क्या कर रहे हैं? इलेक्ट्रॉनों का साझा कर रहे हैं। ठीक है, समान इलेक्ट्रॉनों का साझा कर रहे हैं। जितने इलेक्ट्रॉन एक परमाणु देगा उतने ही इलेक्ट्रॉन दूसरा परमाणु भी देगा। जैसे मैंने कल आपको एग्जाम्पल बताया था कि दो एट, दो, दो दोस्त हैं, उनको बिजनेस करना है तो एक लाख रुपए उसने लगाए, एक लाख रुपए उसने लगाए, दोनों ने समान की पार्टनरशिप करी। ठीक है, तो वो भी हमारे पास क्या है, एक तरीके से शेयरिंग हो गई, तो और यहाँ पे भी शेयरिंग हो गई। अब देखो covalent bond है, ये मैंने आपको बता दिया। ठीक है, अब देखो यहाँ पे आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखो ये सहसंयोजक बंध की बात हो गई है ना। अब देखो कोई भी परमाणु है, कोई भी एटम है, कोई भी अणु है, ठीक है, अलग-अलग जो थ्योरी है उन पे काम करता है। ठीक है, ये सहसंयोजक बंध की बात हो गई। अब सहसंयोजक बंध में हमको क्या पढ़ना है, हमको पढ़ना है वीबीटी पढ़नी है, हमको वेस्पर थ्योरी पढ़नी है, हमको एमओटी पढ़नी है। ठीक है, आपके सिलेबस में ये तीनों ही है। ठीक है, तीनों ही पढ़नी है और तीनों में से ही क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तीनों में से एक थ्योरी तो कंप्लीट आ जाती है, उसके अलावा बाकी की दो थ्योरी में से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एमओटी के अंदर भी आपके पास क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। ठीक है, तो कौन-कौन सी थ्योरी हो गई, वीबीटी हो गई, वेस्पर थ्योरी हो गई और एमओटी हो गई, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी यहाँ पे हो गई। ठीक है, तो इन थ्योरी के बारे में हमको डिस्कस करनी है, चर्चा करनी है।
क्लियर है? क्लियर है, ठीक है। तो आज हम covalent bond में सबसे पहले जो थ्योरी पे डिस्कस करेंगे, जिस थ्योरी पे डिस्कस करेंगे वो हमारे पास क्या है, वीबीटी, valance bond theory. ठीक है, valance bond theory. मैं इसको मिटा देता हूं। देखो हमारे पास अभी कोई जल्दबाजी नहीं है, फर्स्ट ईयर की क्लास स्टार्ट हुई है तो मुझे आपको पूरा बेसिक समझाना है, ठीक है, इसलिए हो सकता है थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या स्टार्ट करते हैं, वीबीटी स्टार्ट करते हैं। वीबीटी यानी कि आपको फुल फॉर्म पता होगी, valance bond theory. क्या? Valence bond theory, या इसको क्या बोलते हैं, संयोजकता बंध सिद्धांत। ठीक है, क्या बोलते हैं बच्चों, संयोजकता बंध सिद्धांत। ठीक है, ये आपने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ी होगी, है ना। अब देखो ये जो सिद्धांत है, यह जो सिद्धांत है वो क्वांटम यांत्रिकी के सिद्धांत पे आधारित है। क्वांटम यांत्रिकी के सिद्धांत पे आधारित है, के सिद्धांत पर आधारित है। This theory is basis on quantum mechanics. अब ये क्वांटम मैकेनिक्स क्या होती है? क्वांटम मैकेनिक्स का मतलब देखो आप समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वांटम मैकेनिक्स का जो प्रकाश है, जो लाइट है, वो ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेटों के रूप में आती है। जो लाइट है वो ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेटों के रूप में हमारे पास आती है। आपको पता है जो प्रकाश है वो दो रूपों में हमारे पास आ सकता है, दो रूपों की व्याख्या की गई है। या तो वो सीधी किरण के रूप में आता है या फिर वो ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेटों के रूप में आता है, छोटे-छोटे बंडलों के रूप में आता है। इन बंडलों को हम क्या कहते हैं, फोटोन कहते हैं। ठीक है, फोटोन कहते हैं या क्वांटा कहते हैं, फोटोन कहते हैं या क्वांटा कहते हैं। इन फोटोन और क्वांटा का अध्ययन, अध्ययन जिस ब्रांच में किया जाता है, जिस फिजिक्स की ब्रांच में, केमिस्ट्री की ब्रांच में किया जाता है, उसे हम क्वांटम मैकेनिक्स कहते हैं। ठीक है, जो हमारे पास प्रकाश आ रहा है वो ऊर्जा के रूप में आता है, एनर्जी के पैकेटों के रूप में आता है, छोटे-छोटे बंडलों के रूप में आता है। और इन छोटे-छोटे बंडलों का, फोटॉन्स का अध्ययन, स्टडी जिस ब्रांच में करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, क्वांटम यांत्रिकी कहते हैं। ठीक है, क्लियर है, ये क्वांटम यांत्रिकी के सिद्धांत पर आधारित है।
ठीक है, अब देखो क्वांटम यान ये वीबीटी है, इसको अलग-अलग कई वैज्ञानिकों ने बताया। कभी तो इसको हाइटलर नाम के वैज्ञानिक ने बताया, कभी इसको लंदन नाम के वैज्ञानिक ने बताया, कभी पोलिंग नाम के वैज्ञानिक ने बताया, कभी बहुत सारे हैं, स्लेटर ने बताया इसको। ठीक है, तो ये जो थ्योरी है ना वो किसी एक वैज्ञानिक के द्वारा नहीं बनाई गई, कई वैज्ञानिकों ने अपने अपने अलग-अलग तथ्य दिए, उसके बाद ये थ्योरी बनने में आई। ठीक है, तो उससे पहले ये थ्योरी नहीं बन सकी। अब ये देखो ये थ्योरी क्या कह रही है वो हमें डिस्कस करनी है, उसकी हमें बात यहाँ पे करनी है। ठीक है, तो देखो अब ये इस थ्योरी में क्या होता है, हमारे पास दो परमाणु हैं। ठीक है, हमारे पास दो परमाणु हैं। देखो मान लीजिए ये क्या है, हाइड्रोजन। ठीक है, ये क्या है, हाइड्रोजन। दो परमाणु है, दोनों क्या है, हाइड्रोजन, दोनों सेम है। छोटा बड़ा तो नहीं दिख रहा ना, कोई बात नहीं, छोटा बड़ा दिख रहा हो कोई बात नहीं, लेकिन दोनों हैं सेम। ठीक है, दोनों है सेम। और एक बात मैं बता दूं, ये valance bond थ्योरी जो सबसे पहले दी गई थी वो किसके लिए दी गई थी, हाइड्रोजन परमाणु के लिए दी गई थी। किसके लिए, हाइड्रोजन परमाणु के लिए दी गई थी। ठीक है, कि हाइड्रोजन अणु का निर्माण किस प्रकार किया जाता है। फिर उसके बाद ये और परमाणु के लिए भी यहाँ पे दी जाने लगी। ठीक है, वीबीटी हमको क्या बताती है कि किसी भी अणु का निर्माण कैसे होता है, किसी भी मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन जो है वो कैसे होता है, वो हमें कौन बताता है, वो हमें वीबीटी बताती है, valance bond थ्योरी बताती है। ठीक है, सिंपल सी चर्चा करते हैं। आपने जो इलेवेंथ क्लास थी वहाँ पे आपने क्या पढ़ा था, वहाँ पे आपने वहाँ पे आपने पढ़ा था कि दो परमाणु हैं, हाइड्रोजन परमाणु है। ठीक है, बिल्कुल अनंत दूरी पर है। मान लीजिए हमने दो हाइड्रोजन परमाणु ले लिए, एक तो यहाँ है, एक यहाँ है। ठीक है, एक दूसरे से बहुत ज्यादा दूरी पर है, इसका इससे कोई मतलब नहीं है, इसका इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे ये जो नाभिक है ना, ये इसका नाभिक है, इसको मैंने नाम दे दिया एच ए। ठीक है, एच ए, इसके नाभिक को नाम दे दिया मैंने बी, जिससे हमको समझ में आ सके इसलिए मैंने नाम दे दिया। हालांकि ये दोनों हाइड्रोजन परमाणु एक जैसे ही हैं, ठीक है, कोई अंतर नहीं है, है ना, लेकिन दो हैं। अब देखो इस वाले हाइड्रोजन परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन है, आपको पता है एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है। इस वाले परमाणु में भी एक इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, हाइड्रोजन परमाणु एक इलेक्ट्रॉन होता है, आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पता होगा हाइड्रोजन का क्या होता है, वन एस वन। ठीक है, अब देखो इसको समझने की कोशिश कीजिए, दो हाइड्रोजन परमाणु हैं अलग-अलग, ठीक है, वो बिल्कुल अनंत दूरी पर है, वो बिल्कुल अनंत दूरी पर है। एक मान लीजिए उत्तर में है, एक दक्षिण में है, ठीक है, बहुत ज़्यादा अनंत दूरी पर है। इस वाले परमाणु में इलेक्ट्रॉन क्या है, चारों ओर चक्कर लगा रहा है, ठीक है। इस वाले परमाणु में इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगा रहा है और इस वाले परमाणु में भी इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगा रहा है, चारों ओर इस तरीके से घूम रहा है, ठीक है। अभी इन दोनों का इस दूसरे से कोई संबंध नहीं है, ठीक है। अब हमारे पास जो पहला वाला परमाणु है, पहला वाला परमाणु है, यहाँ पे जो, यहाँ पे जो नाभिक है वो इस इलेक्ट्रॉन को आकर्षित कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे जो नाभिक है वो अपने इलेक्ट्रॉन को आकर्षित कर रहा है, ठीक है। जब ये दोनों दूर दूर हैं, जब ये दोनों दूर दूर हैं तो ये वाला नाभिक जो है वो अपने इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है और ये वाला नाभिक है वो अपने इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। यानी कि नाभिक ए इलेक्ट्रॉन एक को आकर्षित करता है, नाभिक बी इलेक्ट्रॉन दो को आकर्षित करता है, ठीक है, अट्रैक्ट करता है, न्यूक्लियस है ना। अब मैंने क्या किया, इन दोनों को पास लेकर आया, ठीक है, इन दोनों को मैं पास लेके आया, करीब लेके आया। अब पास लेकर आने पर हुआ क्या, यहाँ ध्यान दीजिएगा, पास लेकर मैं जब इनको आया, पास लेकर मैं जब आया तो आप देखिए ये वाला जो नाभिक है ना, नाभिक ए है, वो इस वाले इलेक्ट्रॉन को भी आकर्षित करने लग जाएगा, ठीक है, और ये वाला जो नाभिक है वो इस वाले इलेक्ट्रॉन को भी आकर्षित करने लग जाएगा। जब ये दोनों अनंत दूरी पर थे तब तो इनका एक दूसरे से कोई मतलब नहीं था, लेकिन जब मैं इन दोनों को पास लेकर आया तो ये वाला जो नाभिक है वो अपने इलेक्ट्रॉन को तो आकर्षित कर रहा है, साथ में दूसरे परमाणु के इलेक्ट्रॉन को भी आकर्षित करने लग गया, ठीक है। इसी प्रकार ये है, अपना तो है लेकिन दूसरे को भी आकर्षित करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। ऐसे ही ये वाला है, ये भी इसको आकर्षित करने की सोच रहा है, है ना, क्योंकि इनको तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन से मतलब है, इनको ये मतलब नहीं है अपना है दूसरे का है, इस चीज से मतलब नहीं है, ठीक है। ऐसे जैसे होता है ना, मान लीजिए आप ये शादीशुदा लोग हैं, ठीक है, ये ये एक जोड़ा है, ये एक जोड़ा है, ये दोनों शादीशुदा है, पति पत्नी है, ये पति पत्नी है, ठीक है, शादीशुदा है, लेकिन फिर भी ये है दूसरे को आकर्षित करने की सोच रहा है, है ना। खुद की तो शादी हुई पड़ी है वाइफ को, लेकिन फिर भी जब कोई दूसरा निकट आ रहा है तो उसकी वाइफ को भी आकर्षित करने की सोच रहे हैं। ऐसे ये है भैया, ऐसे ही होता है ज़िंदगी में, है ना, ऐसे ही चलता रहता है, यही लाइफ है। तो यहाँ पे ये नाभिक इसके इलेक्ट्रॉन को भी आकर्षित कर रहा है, ये वाला इसको भी, ठीक है। और ये हो भी रहे हैं, सबसे बड़ी बात देखिए ये हो भी रहे हैं, है ना, नहीं होते तब की बात अलग होती, ये हो भी रहे हैं। अब देखो जब हमारे पास क्या हुआ, जब हमारे पास ये नाभिक जब अनंत दूरी पर थे, ठीक है, अनंत दूरी पर थे, तो ये नाभिक अपने इलेक्ट्रॉन को आकर्षित कर रहा था, ये अपने, इनका एक दूसरे से कोई मतलब नहीं था। लेकिन जब पास लेकर आए, मैं इनका नाम यहां लिख देता हूं एच ए और एच बी, जब इन दोनों को पास लेकर आए तो क्या हुआ, इनमें अलग-अलग तरीके के बल काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे अट्रैक्शन फोर्स काम करता है। जब मैं इन दोनों नाभिकों को, दोनों परमाणुओं को पास-पास लेके आया तो यहाँ पे आकर्षण बल काम कर रहे हैं कौन-कौन से। देखो यहाँ पे जो नाभिक ए है, यानी कि न्यूक्लियस ए है, वह इलेक्ट्रॉन एक के मध्य है, इलेक्ट्रॉन एक के मध्य है, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं कि कौन सा नाभिक किसको आकर्षित कर रहा है और कौन सा इलेक्ट्रॉन किससे आकर्षित हो रहा है, ठीक है। आकर्षण बल कहां कहां लग रहा है वो मैं आपको बता रहा हूं, आकर्षण बल कहां कहां लग रहा है वो मैं आपको यहां पे क्लियर कर देता हूं, ठीक है। तो नाभिक ए और इलेक्ट्रॉन एक के मध्य लग रहा है, ठीक है। नाभिक बी व इलेक्ट्रॉन दो के मध्य लग रहा है, ठीक है। नाभिक एक का इलेक्ट्रॉन से आकर्षण हो रहा है, नाभिक बी का इलेक्ट्रॉन दो से आकर्षण हो रहा है, ठीक है बच्चा। अब यहां पे आगे देखिए, ये आकर्षण बल हो रहा है। अब देखो और कौन सा आकर्षण बल लग सकता है, ये देखो नाभिक जो ए है, नाभिक जो ए है वो इलेक्ट्रॉन नंबर दो को भी आकर्षित कर रहा है, इलेक्ट्रॉन दो के मध्य, ठीक है। ये इसको भी आकर्षित करने की कोशिश कर रहा है। ऐसे ही हमारे पास नाभिक बी है, जो नाभिक बी है और इलेक्ट्रॉन एक है, नाभिक बी है वो इलेक्ट्रॉन एक को आकर्षित करने की सोच रहा है, ठीक है। तो यहां पे आकर्षण बल किस किस के बीच में लग रहा है, यानी कि कौन किसको अट्रैक्ट कर रहा है वो आप देखिए, ठीक है। सीधी सी बात है, प्लस माइनस को अट्रैक्ट करता है, प्लस माइनस को अट्रैक्ट करता है, तो कौन कौन सी चीज किस किस को अट्रैक्ट करेगी। यहाँ पे जो नाभिक ए है वो इलेक्ट, जो पहले नाभिक ए है वो इलेक्ट्रॉन अपने वाले को आकर्षित करेगा। आपको सिर्फ एक बात याद रखनी है, प्लस वाला भाग माइनस को आकर्षित करता है, तो यहाँ पे नाभिक प्लस का है, इलेक्ट्रॉन माइनस का है, तो नाभिक ए अपने इलेक्ट्रॉन एक को आकर्षित करेगा, नाभिक बी अपने इलेक्ट्रॉन दो को आकर्षित करेगा, ठीक है। फिर नाभिक ए जो है वो दूसरे वाले के इलेक्ट्रॉन को भी आकर्षित करेगा, ऐसे ही नाभिक बी है वो इसके इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा। तो ये हमारे पास क्या हो गए, आकर्षण बल हो गए, ठीक है।
अब आगे की बात देखते हैं। अब यहाँ पे प्रतिकर्षण बल और लगता है। क्या लगता है? प्रतिकर्षण बल और लगता है। अब प्रतिकर्षण बल किस किस के बीच में लगता है? रिपल्सन फोर्स, ठीक है, वो किस किस के बीच में लगता है? सीधी सी बात है, प्रतिकर्षण किसमें होता है? या तो प्लस प्लस में होगा या तो माइनस माइनस में होगा, ठीक है। आप ये लगा लीजिए, जब ये परमाणु इस वाले परमाणु के पास जा रहा है, ये इसके इलेक्ट्रॉन को आकर्षित कर रहा है। जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रॉन, ये जो नाभिक ए है वो इलेक्ट्रॉन दो को आकर्षित कर रहा है, तो बीच में इनको रोकने की कोशिश कौन करेगा? बी करेगा, ठीक है, क्योंकि भाई साहब ये कभी भी नहीं चाहेगा, ठीक है, क्योंकि ये नाभिक कभी भी नहीं चाहेगा कि उसके इलेक्ट्रॉन को कोई और देखे, उसके इलेक्ट्रॉन को कोई और आकर्षित करे, ये कभी भी नहीं चाहेगा, ठीक है। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना मेरी बात को? <laughs> ठीक है, तो ना ऐसी नाभिक बी है वो, वो ऐसे करेगा, इलेक्ट्रॉन एक को आकर्षित करेगा, लेकिन नाभिक ए इसको करने से रोकेगा, ठीक है। तो जो प्रतिकर्षण बल है वो किस किस के बीच में लगेगा? नाभिक ए व बी के मध्य, के मध्य, ठीक है। या तो प्लस प्लस के बीच में लगेगा या फिर माइनस माइनस के बीच में लगेगा, ठीक है। तो दोनों प्रकार के यहाँ पे आ, बल लगेंगे। ऐसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन वन व टू के बीच में, ठीक है, तो यहाँ पे दोनों के बीच में लगेगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वन और टू के बीच में भी लगेगा और यहाँ पे ए और बी के बीच में भी लगेगा। तो यहाँ पे भी हमारे पास क्या हो गया? प्रतिकर्षण बल हो गए। तो मैंने आपको किसके बारे में बताया? आकर्षण बल के बारे में बताया और प्रतिकर्षण बल के बारे में भी बताया, ठीक है। अभी ये वीबीटी इतनी सी है नहीं, लेकिन आपको आज इतनी ही समझनी है, है ना। इसको मैंने दो भागों में, तीन भागों में तोड़ दिया है वीबीटी को। अगर मैं एक क्लास में पढ़ाने की कोशिश करूंगा तो हो सकता है आपको समझ में नहीं आए, ठीक है। तो जिसको समझ में नहीं आए वो ज़रा एक बार बताना क्या प्रॉब्लम है, कहाँ प्रॉब्लम है, जिससे हम आगे की बात कर सकें, ठीक है। तो इसका जो अगला भाग है, आधा भाग है, आगे क्या होता है जब ये पास आते हैं, ठीक है, जब ये दोनों परमाणु आपस में एक दूसरे के बिल्कुल पास आ जाते हैं तो क्या होता है, क्या बंध बनेगा या फिर नहीं बनेगा, क्या ये आपस में जुड़ जाएंगे या फिर नहीं जुड़ेंगे, इन सब की बात हम किस में करेंगे, नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, बाकी का हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।